नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं Janmanch News और मैं हूं मोहम्मद इरफान। Malti chauhan की मौत हो गई है, इसी बीच हमारे साथ Janmanch News के पत्रकार मौजूद हैं।
ये बहुत ही दुखदाई खबर है कि इस देश में एक बेटी नहीं रही, एक ऐसी बेटी जो गांव से निकलकर और पूरे उत्तर प्रदेश में, पूरे देश में एक नाम कमाई। सत्तर मिलियन सब्सक्राइबर थे इस Malti chauhan का।
जी। हम्म।
और आपको पता ही होगा कि Malti chauhan के पति विष्णु जो लगातार अपने पत्नी को लेकर वीडियो बना रहे थे, विवाद चल रहा था दोनों के बीच।
जी। जी।
वीडियो जमकर वायरल हुआ था कि Malti chauhan का जो पुराना बॉयफ्रेंड था अर्जुन, अर्जुन की शादी मालती के साथ हो गई है।
अर्जुन। हो गए।
शादी कौन करवाया? उसका पति विष्णु ने करवाया।
विष्णु। हम्म।
एक सुंदर सा मैसेज दिया कि पुराना प्यार को मैंने लौटा दिया। लेकिन फिर ऐसा क्या हुआ कि Malti chauhan अपना पुराना प्यार को छोड़कर, अर्जुन को छोड़कर वो फिर चलेगी ससुराल विष्णु के पास।
जी।
जिस तरह से डेड बॉडी मिली है, डेड बॉडी को देखकर कहीं से नहीं लगता कि Malti chauhan सुसाइड कर सकती है।
जी।
उसके शरीर पर चोट है, होठ पर दाग है, ये सब कैसे हुआ?
जी।
अगर किसी की मौत हो जाती है या कोई सुसाइड कर लेता है पंखे पर लटक कर, तो यहाँ पर निशान आते हैं, ठीक है, और शरीर पर चोट का निशान कहीं नहीं होता है।
जी।
कहीं ना कहीं ये Malti chauhan की ज़बरदस्त लड़ाई हुई है विष्णु के साथ। बंद दरवाजे के पीछे क्या हुआ ये तो विष्णु ही बता सकता है, जो उसका पति है। क्योंकि Malti chauhan के जो पिता हैं वो साफ-साफ कहना है कि विष्णु का चक्कर था एक लड़की के साथ, उसका नाम राधिका, और ये Malti chauhan बार-बार विरोध करती थी।
जी।
इसके वजह से विष्णु के और, और मालती के बीच अनबन हो रही थी, विवाद चल रहा था।
ना कहीं ये Malti chauhan के जो फैंस हैं वो लोग बोल रहे हैं ये Malti chauhan ऐसे नहीं कर सकती है, क्यों?
जब उसके पास पति है, उसके पास बच्चा है, उसके पास पिता है, माँ है, सब चीज़ है, सारी खुशियाँ हैं, तो लोग सुसाइड क्यों कर सकते हैं?
जी। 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 क्यों कर सकते हैं?
अच्छे लोग सुसाइड करते हैं क्या?
नहीं।
कहीं ना कोई डिप्रेशन, कहीं ना कोई विवाद, और मालती के हाव भाव से समझ सकते हैं ये काफ़ी संघर्षशील और समाज में सशक्त होकर उभरने वाली महिला थी। ये सुसाइड कैसे कर सकती है?
और बताया जा रहा है कि हाथ पे चोट लगा है, पूरा खून जमा था, दांत में ब्लू हो गया था पूरा, ये ओठ पे पूरा।
जी हाँ, ये तो साफ इसके डेड बॉडी से साफ जाहिर हो रहा है कि आजकल तो आम हो गया है कि पत्नी को, अ, मतलब कि मार दो और उसे आत्महत्या करार दे, यही हो रहा है ना।
जी। जी। हम्म, हम्म।
पुलिस गुत्थी सुलझाएगी, पुलिस क्या करेगी? विष्णु तो पकड़ के ले गई है, विष्णु को जेल हो जाएगा।
जी।
जिंदगी किसकी तबाह हुई, किसकी बर्बाद हुई?
Malti chauhan उसके बच्चे के।
Malti chauhan की, उसके बच्चे की, उसके परिवार का। उसका परिवार का दर्द क्या जानेगा विष्णु? तो कौन गया है?
जी।
विष्णु फिर जेल से छूटकर आएगा, फिर चैनल पे अपना वीडियो बनाएगा और माफी मांगेगा कि हमने अपने पत्नी को मारा ही नहीं, मेरी पत्नी खुशी खुशी खुदकुशी कर ली।
और कल हम्म।
ये होता है।
और कल ये Malti chauhan एक वीडियो अपलोड करी थी यूट्यूब पे, बोल रही थी मैं जा रहा हूँ ससुराल।
हम्म
जी।
ससुराल, जी हाँ, वो उसके पास लास्ट एविडेंस है ये कि मैं ससुराल जा रही हूँ, मैं वहीं रहूँगी, ससुराल में रहूँगी।
जी। रहूँगी। हाँ।
आखिर इसने वीडियो क्यों अपलोड किया?
हम्म।
इससे पहले Malti chauhan सुरक्षित थी, ससुराल जाने के बाद घर में क्या हुआ? कहीं ना कहीं मुझे लगता है विष्णु अपना गुस्सा निकाला होगा, आवेश में आकर अपनी पत्नी का हत्या कर दिया होगा।
जी। जी।
उसे समझ में नहीं आ रहा होगा कि गुस्से में कि क्या से क्या हो रहा है, लेकिन उसने ये किया है।
गुस्से में। हम्म। क्या से क्या जी।
लेकिन ये जांच का विषय है, पुलिस जांच करेगी कि हत्यारा कौन है या फिर मालती ने सुसाइड किया है। उनके जो पहली जो गर्लफ्रेंड राधिका, जी हाँ,
जी, गर्लफ्रेंड जी। और राधिका से चक्कर चल रहा था इसे विष्णु से, तो मालती बार बार टॉर्चर कर रही थी, उसे छोड़ दो, चाहे कुछ भी कर दो, उसे छोड़ दो, हमसे अच्छा से रहो।
हम्म। हम्म।
इन दोनों में झगड़ा हो रहा था।
हम्म।
राधिका के ऊपर में आप क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए, इस केस में हम राधिका को क्या बोलेंगे? जब राधिका को पता था कि Malti chauhan की शादी हो गई है, बच्चे हैं, पति है, तो इस कलयुगी प्यार को छोड़ देना चाहिए था।
जी। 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 जी।
राधिका को विष्णु को छोड़ देना चाहिए था, क्योंकि जब शादी हो जाती है तो लड़की अपने पति की हो जाती है।
छोड़ देना। जी।
कहीं ना कहीं राधिका वो मेन जड़ है इस खुशहाल परिवार में आग घोलने वाली, क्योंकि इसने ही जहर घोली है।
जी। जी।
अगर विष्णु के लाइफ पर राधिका नहीं आती तो Malti chauhan अपने पति विष्णु का विरोध नहीं करती, लेकिन दुर्भाग्य है राधिका विष्णु के लाइफ में थी। और एक तरफ राधिका जो खेल कर रही थी, एक तरफ देखा जाए कि Malti chauhan का भी कोई प्यार था अर्जुन, और संदेश दिया विष्णु ने शादी करवाकर, और अर्जुन साफ कह रहा है कि मैं ना, मैं तो मैं फंस गया हूँ, मुझे प, उसके पति ने भी फंसा दिया और मालती ने भी फंसा दिया।
हम्म, हम्म। फंस गया हूँ, हाँ। मालती भी फंसा दिया पत्नी का।
तो पत्नी का शादी विष्णु राज करवा रहा है, करवा रहा है, ये तो
हाँ तो शादी तो उस समय कैसे हंस रहा था वो विष्णु राज?
समझ सकते हैं। ये एक शादी जो था एक प्री प्लान शादी था।
हम्म।
हमें कहीं ना कहीं लग रहा है ये कहीं ना कुछ एक प्रैंक होगा, कुछ चीज़ें ऐसी होगी जो सच्चाई सामने नहीं है वो, लेकिन सच्चाई यह है कि Malti chauhan इस दुनिया में नहीं रही, निर्मम तरीका से उसकी हत्या की गई है।
ऐसे लग रहा था। हम्म। नहीं है। हम्म।
मैं साफ साफ इसलिए कह रहा हूँ कि जिस तरह से उसको बॉडी में दाग मिले हैं, इस तरह से अगर कोई, कोई भी आत्महत्या करता है तो उसके शरीर में इस तरह के दाग नहीं होते, लेकिन उसके बॉडी में दाग मिला, कहीं ना कहीं ये हत्या किया गया है।
चोटें लगी है। नहीं। जी। किया गया है, अपने खुद से नहीं कर सकती है,
खुद वो खुदकुशी नहीं कर सकती है। जहाँ तक मैं उनको देखा हूँ, फॉलोअर्स है, लाखों रुपया कमा रहे हैं, वो उनको बनाती है, वो खुद लोगों को इंस्पायर करती है और खुद कैसे एक्सपायर कर सकती है अपने आप को।
क्योंकि उतना सत्तर लाख से ज़्यादा फॉलोअर्स है यूट्यूब पे, फैंस बहुत प्यार करते हैं, मोटिवेशन वीडियो बनाती है। हम्म। कैसे? हम्म।
ये तो दुर्भाग्य है कि Malti chauhan नहीं रही, लेकिन Janmanch News सच्चाई आप लोगों के बीच लाएगी।
आपको दिखा। हम्म।
हम इनका विशेष रिपोर्ट आपको दिखाते रहेंगे कि आखिर Malti chauhan के साथ बंद कमरे में पति ने क्या-क्या किया था।
Janmanch News के पत्रकार आपको बताएं Malti chauhan के बारे में। तो दोस्तों ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। धन्यवाद।
हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन को दबाएं। अगर आप ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो लाइक जरूर करें और ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। धन्यवाद।